आप विश्वास करेंगे आपके जीवन में अद्भुत काम करेगा अब रभू कोई भी संशे कोई भी संधे हमारे मन में नहीं आना चाहिए उस इशू के नाम में हम समर्पित करें अपने आपको आलेलुया आज का जो वचन है परमिश्र की क्रिपा से बहुत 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 अद्भुत है अगर आज के वचन को आपने समझ लिया मेरे भाई मेरी बेहन आपके जीवन से तीन चीजे निकल जाएंगी तीन चीजे आपके जीवन से निकल जाएंगी पहला संधे करना दूसरा दोश लगाना और तीसरा निराश होना ये तीन चीजें आपके अंदर से बिल्कुल निकल जाएंगी अगर आज के वचन को आपने ग्रहन कर लिया प्रिस अलोट इश्ववसी के वचन में जीविन है जीवत है और वो जीवन हमें शक्ती देता है हमें ज्योती देता है हमें बुद्धी देता है Hallelujah देखी जब पर्मेशन ने हमको चुना Bible कहती है उसने चुना और हमको निक्त किया यहना पंदरा का सोला हम पढ़ेंगे Hallelujah तुमने मुझे नहीं चुना तुमने मुझे नहीं चुना पर तुम मैंने तुमें चुना है बल्कि मैंने तुमको चुना है कौन कह रहा है प्रभू तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुमें चुना है और शिर्फ चुना ही नहीं है तुमें चुनकर न्युक्त किया है Yes एओ आलो आप लोग एक्साइटेट नहीं है आप लोग एक्साइटेट नहीं अभी कोई बता दे आपका पोडोसी बहन मेरे घर में आज मेरे बच्छे का बच्छे का बढ़र आप पριज आईएगा आप इमिडेट एक्साइटेट हो जाएंगे कि शादी में जाना एक्साइटेड हो जाएंगे उसने आपको चुना है हलो तुमने मुझे नहीं चुना मैंने तुम्हें चुना है और सिर्फ चुना ही नहीं है चुनकर नियुक्त किया है ताकि तुम फल लाओ किसके लिए आपको नियुक्त किया है ताकि तुम फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे हैं हलो इस लौट आप जानते नहीं आप कौन है लेकिन यहां पर मिश्र क्या कह रहा है कि तुझे मेरा सह कर्मी बनना है कितने लोग प्रभू का सह कर्मी बनना चाहते हैं जाकर्मी का मतलब समझते हैं उसके साथ काम करने वाला ऐसे पार्टनर वर्किंग पार्टनर स्लीपिंग पार्टनर नहीं हम लोग स्लीपिंग पार्टनर बनना चाहते हैं प्रभू मैं सो रहा हूं तो काम कर मैं सो रहा हूं तो काम कर परमेशा कह रहा है वर्किंग पार्टनर बनो अलो वर्किंग पार्टनर सुआर gosh तुमने मुझे नहीं चुना लेकिन मैंने तुम्हें चुना है और चुनकर अपॉइंट किया है निुक्त किया है ताकि तुम फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे है कि तुम जो भी कुछ मेरे नाम से मांगोगे वो तुम्हें मिलेगा अब इसमें सारा काम तो प्रभू कर रहा है आपको क्या करना है करने आपको सहकरमी बनाया आज के जो वचन है वह आपको बताता है कि forms परमेश्र का सहकर्मी हूं जिसन आपने इस विचार को अपने अंदर धारन कर लिया कि मैं परमेश्र का सहकर्मी हूं आप अपने आपको अनाथ समझते हैं कि पर हुद्याकर आप एकोल अनाथ हो जाते हैं आप असुरक्षित आजाते हैं आप पर्भु के सामने आते हैं असुरक्षित मैसूस करते हैं हमें हो कहता है तुमने मुझे नहीं चुना मैंने तुम्हें चुना चुन कर निक्त किया है यह किस Совर कि ने किया है पर मिशने तके तुम फल लाओ ये किसको करना है हमारा काम क्या है ज्याना और फल लाना फल्वंद कौन करेगा हलो कौन करेगा फल्वंद परमेश्वर कब आपके साथ चलेगा जब आप जाएंगे हलो मैं आपको सच कह रहा हूं परमेश्वर आपसे एक परसंट भी काम कराना नहीं चाहता है कि बढ़ा अच्छा उधारन एक एक किसी पास्वान ने बनाया था मुझे बहुत अच्छा लगा हो सो धारन मैं आपको बताना चाहता हूं आप सम्मेश से बहुत से लोग पिता हैं अलेलिया एमैन आप सोचेंगे आप माएं हैं आपका छोटा बच्चा दो साल का तीन साल का बच्चा और आप बड़ी सी टेबल एक रूम से दूसरे रूम में लेके जा रहे हैं एक बड़ी सी टेबल एक रूम से दूसरे रूम में लेके जा रहे हैं और आपका दो साल का बच्चा आता है पापा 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 मैं भी आपकी हेल्प करूंगा आता है कि नहीं आता हाल तो टेबल का वह किसने पकड़ा हूआ है बाप लें टेबल का सारा बहर किसके पास भापके बाके बात पास उसने चोटासा एक कोना पकड़ा हूए और वो दोनों दूसरे रूम में जाते हैं और टेबल को रख देते हैं बच्चा खुश होता है टेबल ले आए टेबल ले आए टेबल ले आए अपनी मां से कहता देखो पामी ये मैं और पापा टेबल लेकर रहे हैं किसने किया काम यही हमारा परमेश्वर है यही हमारा पिता है वो चाहता है थोड़ा से हाथ लगा तू Amen तेरा चमतकार तेरे जीवर में पूरा होगा लेकिन तेरे चमतकार को तेरे लिए मैं पूरा करूँगा तो थोड़ा सा हाथ लगा Amen थोड़ा सा हाथ लगा हम उस चमतकार का हिस्सा बना नहीं चाहते Praise the Lord तुमने मुझे नहीं चुना है मैंने तुमें चुना है और चुनकर निव्ट किया है ताकि तुब फल लाओ जब तुम जाओगे फल लाने के लिए कदम बढ़ाओगे तो तुमारा फल बना रहेगा और तब तुम जो मुझे मांगोगे मेरे नाम से वो तुमें मिलेगा Amen आपको क्या करना है आपको जाना है उठना है प्रात्रा करनी है अपने आपको सक्रिय करना है हलो क्या करना है अपने आपको सक्रिय करना है बैठना नहीं है इससे क्या होगा जब आप उसके सह कर्मी बन जाएंगे तो इससे ही होगा एक तो आपके अंदर साहस होगा आपके अंदर दिलाशा नहीं आएगी आपके अंदर दोश की भावना नहीं आएगी आप परमिशर बदोश लगाए परमिशर कितने महीने होगे प्राथना करते हुए दोश की भावना नहीं आएगी निराश नहीं होंगे, संदे नहीं आएगा आपके अंदर बेसे लॉट, ये तीनों काम पर आपको शैदान करता है हलो आपको काम करना है, परमिशर चाहता है, मेरा बच्चा मेरा काम करना है अब बता है, इश्व मसीन जितनों कोई चंगाई दी जिस किसी को चंगाई दी, उस तु क्या कहा कि तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है विश्वास एक कारे है याकूब की पत्री दोका 26, विश्वास क्या है हलो मुझे बात करिये, विश्वास क्या है विश्वास क्या है, जो हमें करना है अता जैसे देह आत्मा भिना मरी हुई है वैसे ही विश्वास भी कर्म भिना मरा हुआ है अगर आप कर्म नहीं करते हैं विश्वास अधूरा है अगर आपका कर्म अधूरा है आपका विश्वास पूरा नहीं होगा आपको पता है जब इश्व मसी उस नौ पर सवार थे और नौ पर सवार होते हुए जब वो उस पार गए जब उन्होंने चेलों से का आओ हम उस पार चलते हैं प्रेस अलोड और इश्व मसी सो गए यादे आपको इश्व मसी सो गए और तुफान आया लहरे उठने लगी गिरने लगी इश्व मसी सो गए और चेले डर गए चेली डर गया और उन्होंने उठाए शू मसी उठा हम मरे जा रहे हैं और तू सौरा है इशू मसी उठे और उन्हें तुफान को डाटा, लहरों को डाटा शांत किया और फिर उसका बास क्या कि अलप विश्वासियो तुमारा विश्वास कहां है उनके पास विश्वास तो था लेकिन उन्होंने कर्म नहीं किया, उसका उपयोग नहीं किया, क्यों नहीं उपयोग किया, आप क्यों नहीं उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि वो अपने उद्देश को भूल गए, आपका उद्देश क्या है, आप चर्च क्यों आते हैं, What is your goal? आपका एम कैंआ है? आपका चर्शाना क्या एम है? किया छंगाई पाना आपका एम है? या आपका धंदा बढ़ जाए, ये एम है。 या बच्चे की शादी हो जाए, ये एम है. आपका एम क्या है? प्रभू को पाने में आपका एम क्या है? आपको परमेशन ने क्यूं सह कर्मी बनाया ताकि आप अपने एम को ना भूले मुझे आशिश चाहिए, मुझे जीवन चाहिए, मुझे रोठी चाहिए लेकिन मैं अपने उद्देश को ना भूलू शैतान कब काम करता है आपके अंदर? जब आप उद्देश को भूल जाते हैं शैतान चाहता है कि आप अपने उद्देश को भूल जाएं इसलिए वो आपके अंदर डर का प्रभाव, आजमाईशें लेके आता है आपके अंदर आप परिक्षा में डर जाते हैं अड़ कि अपन से और आपको प्रभावित करता है एडमास के वर और से आप ड़ जाते है ऑल गोक्र धिया इसलिए आप सहक्रमि homie नहीं बन पाते हैं आप उसके संग काम नहीं कर पाते क्योंकि आप ड़ जाते है कि शेतान आपको डराता है हालव़िया इश्व मज़ी ने जब भी काम किया जब भी को चमतकार किया उन्होंने आपका साथ दिया है जब दाखरास खतम हो गया और मरियम ने आकर इशुमसी ते कहा कि दाखरास खतम हो गया है अललिया और इशुमसी ने कहा था हे नारी मुझे तुस्से क्या काम प्रेस अलॉट सारा पानी खतम हो गया वोजे वहां पर पड़े हुए थे डबे पड़े हुए थे जो मर्तबान हुआ था था आलोईया अब अब देखी जब इश्व सीक हमत्कार करने वाले हैं ध्यान दीजिएगा जब इश्व सीक हमत्कार करने वाले पढ़िया वीटा 2 का 6 और साथ वाँ यहुदियों की शुद्ध करने कीरिती कि अनुसार पत्तर के छे मठके भठरे थे पत्तर के छे मटके भरे हुए थे हालेलुया जिसमें दो दो तीन तीन मन समाता था एश्यू ने उनसे कहा मटकों में पानी भर दो उन्होंने उन्हें मुह मुह भर दिया हालेलुया तब उसने उससे कहा अब निकल कर बोज के प्रदान के पास ले आओ Amen, Amen, Hallelujah क्या काता मर्यामने की दाखरास खताम हो गया है विवाम में किसी इसकी जरूरती मुझसे बात करी किसकी जरूरती किसकी जरूरती इशु मुसे क्या कर रहते है पानी डालो Hello Amen आप चाहते कुछ हैं और परमिशर कुछ और चाहते हैं आप से करवाना है Hello Hallelujah वो जो सेवक थे हूँ वो सोचने लगा कह रहे है यार ये कैसा आदमी है हमको जरूरत है शर्बत की और ये के था पानी डाल दो इसमें क्या इशु मसीख के पास वर्दान नहीं था Hallelujah वो परमिशर के पुत्र थे वो बोल सकते थे कि जो घड़े हैं इनमें पानी इनमें दाखरस भर जाए वो अगर बोलते तो दाखरस नहीं भर जाता वो बोलते तो दाखरस भरता कि नहीं भरता Hallelujah वो प्रिभू है इन मठकों में दाखरस भर जाए मुँआ मुँ भर जाए Hallelujah को काम दिया है पानी डालो हालेलिया प्रेस अलॉट वह आपको क्यों आज्या देता है वह आपको आज्या क्यों देता है ताकि वह आपके मन को देखना चाहता है आप उसे कैसे पूरा करते हैं आप परमेश्वर के मुख से निकले वच्णों की क्या कीमत समझते हैं प्रेस अ बैबरहाइम को योहीं हमारा मूल पिता नहीं का उत्पति 22 में जब अबरहाइम को परमिशन निका है अबरहाहेम Yes, Lord, मैं तयार हूँ, मैं हाँ, सुन रहा हूँ, बताइए, He is alert जा, अपने एकलौते पुत्र से, अपने एकलौते पुत्र को जिससे तू प्यार करता है, उसे मेरे लिए बलिकर ओके, और बाइबल कहती है, वो जल्दी उठ गया It's a lot, उठके बैठने, घुटने इंटेके कि प्रभू तु क्या कह रहा है, मेरा एकलौता पुत्र है, सौ साल के बाद तुन्हें दिया है परमिश्र यही तो देखना चाहता है, कि आप उसकी आज्याओं को कैसे लेते हैं, वो सिर्फ उठाई नहीं, अपने गधों को उसने सामा रहा, लखडियां उसमें बनाई, सेवकों को लिया, बेठे को उठाया, और चल पड़ा परमिश्र की आज्या पूरी करने के लिए चादी में शर्बत खतम हो गया था, इशु मसीन क्या कहा, सेवकों को कि इन मठकों को भर दे, हाललुया, हलो, चमतकार देखना चाहते हैं, अपने जीवन में चमतकार देखना चाहते हैं, हाललुया, आप चाहते हैं कि आपके जीवन में चमतकार आप देखें, जब सेवको को इश्व मसी ने कहा कि इन मठकों को पानी से भर दे उसने मुआ मुँ भर दिया अपनी डूटी नहीं ने भाई कि यार दो पाल्टी डाल दूं तीन बाल्टी डालूं बचन कहता सात्मा पढ़िये आप मुआ मुँ उपर तक भर दिया मुझे परमेश्वा ने आग्या दिये prays the Lord मुझे परमेश्वा ने कहा है कि जा ओ अस उसमाचार सुनाओ मुझे परमेश्वा ने चुना है मुझे परमेश्वा ने अपना सहिकर्मी बनाया है उस सेवकों ने सिरब पानी नहीं भरा हम दाखरस मांग रहे हैं और यह हमको पानी दे रहा है चल भई, चार बाल टी डाल दे मुआ मुँ भड़ दिया उपर तक क्योंकि प्रभू ने कहा है मेरे इशू ने कहा है क्या आप इशू को देखते हैं आपने जियवन में ऐसे कि मैं प्रातना का समय ले रहा हूं रात को दो से दीन ड्यूटी अभी छे दिन रहे ग подход अभी साद दिन रहे ग़ Championships ऐसे देखते हैं यह मेरे प्रभू ने कहा है मैं दो से तीन प्रातना कर रहा हूं धन्यवाद मैं कर पा रहा हूँ आप कैसे देखते हैं प्रभु को परमेशन आपके मन को देखना चाहता है नामान कोड़ी जो कि सीध्या का सेना पती था सीध्या का सेना पती जब उसे उसी के घर में काम करने वाली छोटी सी ललकी ने बताया नौकरानी ने बताया कि अगर आप इस्राइल में पैदा होते इस्राइल में होते तो वहाँ का नभी था और वो नभी आपके लिए प्रातना करता है और आपका कोड़ चला जाता वो कोड़ी था अलेलिया नामान ने उसकी बात मानी लेखो अगर आपको प्रभू को पाना है न अपने कान खोल के रखिये यह मत सोचे कि पास्टर ही कहेंगे तो उनकी वानी को यह सुनूंगा मैं नहीं कब किसके द्वारा प्रभू बात करे आप नहीं जानते हैं कब किसके द्वारा पर मेंशर बात करे मैं अपनी कान और आखे खोल के रखता हूँ मैं एक बच्चे से भी सीखना चाहता हूँ अलेलिया अभी दो दिन पहले की बात है एक पंजाब से पटियाला से हमारे एक बच्चा है उसका फोन आया वीडियो कॉल आलेलिया और मैं सच कह रहा हूँ उसकी जबान पर मैंने प्रभू का आशीश देखा मैं जिन चीजों के लिए परातना कर रहा था वो सब उसने बता दी मुझे कहता है पास्टर जी आपको क्या चाहिए आपको किन किन चीजों की जरूरत है आप मुझे बताई मने कहा अगर आपको प्रभू बता रहा तो आप बताई उसने बताई आपको ये चाहिए आपको ये चाहिए आप इसके लिए प्रातना कर रहा है अमितेश भी वहां बैठा हुआ था उसने अमितेश को देखा नहीं लेकिन उसने अमितेश के लिए भविश्वानी करना शुरू की सामने बैठा हुआ है इसका चेहरा वो प्रभाव को पढ़कर इसके चेहरे पर प्रभाव आया कि वाकई ये मेरे बारे में क्या बोल रहा है उसने कहा कि आपका बेटा आने वाले वक्त में जब ख़ड़ा होगा तो लोग आशीश पाएंगे आपके बेटे का भविश्य प्रभू ने बहुत अच्छा निर्धारित किया है बहुत आशीशीद आपका बेटा है बस इसको एक चीज़ करनी है सामने बैठा हुआ है कि इसको संसार से निकलना है रोज की दिन चर्या इसको बदलनी पड़ेगी सामने बैठा हुआ है और इसने एक्सेप्ट किया कि हाँ सही है जब तक आप संसार को नहीं निकालोगे प्रभू आपसे बात करी नहीं सकता है अगर आप चाहते हैं कि प्रभू आपसे बात करे आपको संसार से अलग होना पड़ेगा तो मैं यह नहीं कह रहा हूँ वो आदमी वो लड़का मेरे वचन सुनता है मुझसे प्रातना लेता है लेकिं दो दिन पहले परमिश्र ने उसके द्वारा मुझसे बात की हमें हमेशा तयार रहना चाहिए प्रभू किसके द्वारा कभी भी बात कर सकता है हलो मस सोचिए कि यह छोटा है यार यह क्या बोलेगा प्रेस अलॉट हललॉया इसलिए नाबान नभी ने अपने छोटी सी नौकरानी की बात सुनी और वो यहाँ पर आया इस्राइल में आया यह इस्राइल में आया तो एलिश्या ने जो कि परमिश्र का सेवक था उसको बाहर भी नहीं आया उसने का जाओ इसको बोलो यर्दन नदी में साथ बार डुबकी कर ले प्रेस अलॉट क्या कर ले साथ बार डुबकी कर ले क्या एक की डुबकी में नहीं निकल सकता था वो एक बार की डुबकी में नामान ठीक नहीं हो सकता था हो सकता था लेकिन नामान के अंदर एहम था घमन था कि मैं सीरिया का सेना पती हूँ घोडे लेकर आया था एलिशा से मिलने के लिए सोना चांदी लेकर आया था आप क्या सोना चांदी लेकर परमेश्वर को इंप्रेस करना चाहते हैं नहीं होगा परमेश्वर परसंद परमेश्वर ईशु किस से प्रसंद नहोगा पता है उस कंगाल विद्वा से जिसके पास दो दमडी थे लेकिन उसका मन उसकी आत्मा प्रभु में थी हाललुया हम क्या दे सकते हैं प्रभु को हम कुछ दे सकते हैं अरे हम उसके योगे बन जाएं हमारा जीवन उसके काम आए यही बहुत बड़ी बात है यही इच्छा हमारी होनी चाहिए यही समर्पन हमाना होना चाहिए कि हमारे जिस तरीके से ईशु मसी ने अपने लहु का एक एक कत्रा हमारे लिए बहा दिया हम भी अपने जीवन का, अपने लहुका एक एक कत्रा प्रभू को दे अलेलुया, अमेन परमेशन आपको अपना सह कर्मी बनाता है इसलिए उसे सेवकों से का कि सेवक, जाओ इस मटकों को पानी से भर दो और सेवकों ने आज्या दे, आज्या मानी और उस मठकों को मुआ मुँ भर दिया मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ कभी भी परमेश्वर का काम शरीर से मत करिए दिल से करिए कोई भी काम परमेश्वर कहता है ये काम करो दिल से करो हो सकता है बिमार हो, हो सकता है कमजोर हो हो सकता आपको पैसे ना हो लेकिन आप प्रभु ने का है आपको प्रभु ने भोज दिया है आपको करना है प्रेस अलोरट पर मेशन है किसली आपको चुना है याप नि जानते वो जानता है हमें आपने आपको फूर तरीकες से समर्धित करना है प्रभु के चल judiciary में इसलिए कहते हैं इर्मिया तेंटिसका तीन वचंग क्या कहता है देखिए इर्मिया तेंटिसका तीन मुझसे प्रातना कर और मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी-बड़ी और कठीन बाते बताओंगा जिने तुअभी नहीं समझता क्या कह रहा है मुझसे प्रात्रा कर क्योंकि हम कौन है हम कौन है मुझसे सह करमी हम कौन है हम कौन है वो कहता है मुझसे प्रात्रा कर और मैं तुझे वो बड़ी और कठिल बात है बताऊंगा जो तुझे नहीं पता है Hallelujah Praise the Lord वो क्या देना चाहता है आपको वो precaution देना चाहता है जिस precaution के दौरा आप इस धर्ती पर स्वरकानभव करेंगे Hallelujah वो आपको वो बुद्धी देता है बुद्धी देना चाहता है जिस बुद्धी के दौरा आप इस Bible को समझ लेंगे Praise the Lord Hallelujah इसलिए वो कहता है प्रात्ना कर प्रात्ना किसका काम है सहकर्मी का काम है हम सहकर्मी है हमारा काम क्या है हलो हमारा काम क्या है प्रात्ना करना जब हम प्रात्ना करेंगे तो वो हमें बड़ी बड़ी और कठिन बाते बताएगा Hallelujah Amen क्वाम करना है और अपना। हमारा क्या है प्राथना करना।। सबसार। शूटय उसे क्या करता है। सांस तो हो लेरा है दो जिन्दा है वो तो सांस ले रहा है . बहुते हुए लेकिं हो दक्तर करता है ? बजयाता है उसको चले डौक्त बरूरा थाया है ? ताकि उसके फेपड़े देखना चाहता है कि उसके फेपड़े सही हैं कि नहीं है अंदर का जो लंग्स हैं वो ठीक है कि नहीं ठीक है हललुया जब आप प्रातना में रोते हैं तो परमेश्वर आपके अंदुरूनी मन को देखना चाहता है रोईए प्रात्रा में उसे मांगे वो देगा आपको आप उसके सह कर्मी है Praise the Lord प्रात्रा कर क्योंकि मैं तुझे वो बाते बताऊंगा जो तुझे नहीं बताऊंगे Amen मैं सच कह रहा हूं मैं हर दिन प्रभू के बहुत करीब आता हूं हर दिन मैं हर दिन रोता हूं मैं हर दिन मांगता हूं यहां से तीन-चार बजे मैं अपने घर पहुचूंगा उसका द्खाना खाऊंगा और पंदरा मिंट सोंगा और उसके बाद मैं बैठ जाऊंगा धन्यवाद की प्रात्रा करूंगा पहले तो कि आज के कलीशिया के लिए आप सब के लिए धन्यवाद करूंगा प्रात्रा सा धन्यवाद की प्रात्रा करूंगा और फिर रोंगा कि मुझे और बुद्धी दीजिए मुझे और समझ दो मैं और प्रकाशन चाहिए कि यदा कि मैं आपके वचन को जान सको मुझे और तो लाउं आप यूह परमिश्व को नहीं पहा सकते आपको रोना पढ़ेगा आपको घुटने पहाना पढ़ेगा आपको बताना पड़ेगा उस पिता को कि उसका वचन उसका उसकी जोती ही आपका जीवन है चांदी सोना जीवन नहीं है आपकी नौकरी जीवन नहीं है आपका दंदा जीवन नहीं है पैसा जीवन नहीं है जिस दिन उसकी समझ आ गई नीती वचन दोका दुख्या कहता है मेरे मेरे पुत्रों मेरे वचनों को ग्रहन कर ले और मेरी समझ का सहारा ले समझ का जिस जिन उसकी समझ हमें मिल गई जिस जिन उसकी द्रिश्ची से हम परमेशर के वचनों को समझने लगे अलो जिस जिन आपको वो प्रकाशन मिल गया जो इशू मसी का है प्रकाशित वाकिय में क्या लगा हुआ है इशू मसी का प्रकाशन वो कौँ सी किताब है जिसमें इशू मसी का प्रकाशन है इसलिए लोग समझते हैं प्रकाशित वाकिय बहुत ही different है बहुत ही difficult है आज मैं आपको अभी अन्तिम ने एक राजा से मिलवाऊंगा वो एक सहकर्मी बनकर उसने किस तरीके से अपनी लिलाई को जीता उसने कैसे उस युद्ध को जीता उसका नाम था यहोशापाथ दूसरा इतिहास सकेंड क्रोनिकल 20 पहला पड़िये यहोशापाथ है जो कि परमेश्र को जानता था जो कि परमेश्र का सेवक था जो परमेश्र की उपसिती में था हाललया यहोशापाथ अब तीन राज्य मिलकर इस पर चड़ाई कर रहे हैं अब देखिए ध्यान देजिए इसके बात और अमोनियों और उसके साथ कई मुणियों ने युद्धा करने के लिए यहोशापाथ पर चड़ाई कि यहोशापाथ पर चड़ाई कि तीन राज्यों ने मिलकर यहोशापाथ पर यहोशाबाद वह घबरा गया वह परमेश्र का सेवक था परमेश्र क recently का दास्द्व créer ह Weird परमेश्वर क्या तू उनका न्याय न करेगा यह तो बड़ी भीड हम पर चड़ाई कर रही है उनके सामने हमारा तो बस नहीं चलता और हमें कुछ सुचता नहीं कि क्या करना चाहिए तो हमारे आखे तेरी और लगी है एमें एमें हालेलुया योशापात क्या था राजा था रेस अलोड उसने अपने आपको खाली किया प्रभू के सामने कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूं प्रभू कब काम करेगा आपके जीवन में कब चमतकार करेगा आपके जीवन में जब आप उससे कहेंगे कि मैं कुछ नहीं ह कि आपने substantive के पास नहीं है लोगें आपने राज जमें बो लोगों की senior अजयाओ मेरी सेना को भड़ा हूं तीन राज हैं में पास अगर दस अजार सैनुंग है तो 20,000 Gotis कर लूँ देखो मैं हत्यार कितना है मेरे बषेव कहां गया सीधा। और मेशर के पास गया कि मुझे दया कर क्योंकि मुझे तेरी जरूरत है हाललुया मैं कुछ भी नहीं हूं तू मुझे यहां से निकाल तू मुझे निकाल चौदमा पड़िये तब आसाफ के वंश में से यह जिल नामक एक लेवी जो जकरिया का पुत्र और बनया का पोता और मत्या के पुत्र येल का परपोता था उसमें मंदली के बीच यहुआ का आत्मा समाया जैसे कि नए नियम के बाद पवित्र आत्मा हमेशा हमारे साथ रहता है लेकिन उस समय आत्मा कभी-कभी आता था तो उस समय मंदली में एक बंदा था जिसके उपर परमिश्र का आत्मा समाया और उसने परमेशर की वानी बोली आगे तब वह कहने लगा है सब यहुदियों है यरुशलेम के रहने वालों यह राजा यहुशपात तुम सब ध्यान दो ध्यान दो क्या ध्यान दो सोचिए यह वा तुम से यो कहता है तुम इस बड़ी भीड से मट डरो और तुमारा मन कच्छा ना हो क्योंकि युद्ध तुमारा नहीं परमेशर का है अलेलुया जवाव अपनी समस्यां को लेकर प्रभू के पास जाएंगे जवाव अपनी परिक्षाव में प्रभू के पास जाएंगे जवाव अपनी आजवाईशों में प्रभू के पास जाएंगे और कह मैं कमजोर हूं मुझे तेरी जरुरत है पल्चन कहता है उसकी आत्मा कहती है कि युथो तेरा नहीं है परमेश्व का ए जदम एसमेश्य हैं कि नविछ प्रमेश्व से अलग कर लेगा जिस दिन मनकर परमेशर के अंदर आएगा कि मैं कुछ भी नहीं मुझे तुने चुना ज़रूर है लेकिन मैं कुछ भी नहीं मुझे ना बुध्धी है ना ग्यान है ना मेरे Central शक्ती है मुझे तेरी जरूरत है तब परमेशर कहेगा कि मेरे बच्चे ये युद्ध तेरा नहीं है ये मेरा है हाललुया हमें टरने की जुरूरत नहीं है मेरे भाई मेरी बहन हाललुया प्रेस अलॉट 21-22 पड़िये तब उसकी प्रजा के साथ सम्मती करके कितनो को ठहराया जो की पवित्रता से सोभाय मान होकर हतारियो बंदों के आगे-आगे चलते हुए हुआ के गीद गाए और यह कहते हुए उसकी स्तूति करे एमेन क्या-क्या यह हुशा बात ने जब परमेशन ने कहा कि तेरी लडाई नहीं है मेरी लडाई है तो उसने उन लोगों को सेनिकों को नहीं चुना उनने उसने उन लोगों को चुना जो प्रभू के गीद गाते थे जो प्रभू के सेवक थे जो प्रभू में लीन थे उसने उनको कहा कि चल तुम लोग सब के आगे होगे हाललुया सैनिकों से भी आगे तुम होगे युद्र की शेनी में सबसे तुम आगे होगे और तुम लोग क्या करोगे इस्तुती आराधना करते हुए आगे बढ़ोगे Amen हम लोग समझते नहीं है इस्तुती आराधना हमारे लिए बहुत मामूली चीज है आप समझते नहीं है आप लोग जो यह आराधना करते है मैं आप से कुछ कहना चाहता हूँ आप समझते साउंड आ रहा है के नहीं आ रहा है यह माइक कैसा है यह साउंड इसका अच्छा है उसका साउंड अच्छा है किसके लिए इनके लिए ताकि ये भाई देखेंगे, सुनें, कैसा लगेगा कभी आपने आरातना करते समय सोचा है कि मैं प्रभुक्षिक, परमेश्र के लिए आरातना कर रहा हूँ उसको क्या चाहिए उसको क्या चाहिए उसको मेरी आवास चाहिए मेरा ओक्टोपेट चाहिए मेरा रिधम चाहिए उसको या मेरी आत्मा चाहिए Amen कभी हमने वर्षिप करते समय सोचा है कभी हमने वर्षिप की exercise करते मेरे सोचा है मेरे माईक की आवास चली गई तो हो सकता ये माईक की आवास आप तक ना पहुँचे लेकिन अगर मैं सच्चाई से यह मेरा माएक आप तक पहुंचेगा लेकिन मेरी आत्मा की अवास परमिश्वर तक पहुंचेगे इसलिए प्रयात्ना करने का अराधना करने का धुकोंसला मत करिए अगर आपके अंदर संसार है अब्राहिम ने अपने सेवकों से का था उत्पत्ती 22 के पांच में कि मैं उपर जा रहा हूं मोरियाबद पर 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 और मैं और ये लड़का आराधना करेंगे क्या का था आराधना करने से पहले उसने अपने बेटे को लड़का बना लिया था आप समझ रहे हैं मेरी बात की नहीं समझ रहे हैं आराधना करते समय कोई भी रिष्टा आपका रिष्टा नहीं है सिर्ब एक ही रिष्टा होना चाहिए जब आप आराधना कर रहे हैं पिता और आपके बीच का रिष्टा मेरा पती सुन रहा है, मेरी पत्नी सुन रही है, मेरी महभूबा सुन रही है, मेरा महभूब सुन रहा है, कोई मतलब नहीं है आलेलिया, उनको सुनाना है तो फिल्मी की सुना दीजिए अपने हातों में फूल लेकर, बाग में टहलते हूं सुना यह आलेलिया Praise the Lord लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप आराधना करना चाहते हैं तो आपके अंदर एक ही भावना होनी चाहिए कि मैं अपने पिता के लिए का रहा हूँ मुझे अपने इशु को प्रसंद करना है Praise the Lord और आराधना सुनते हुए भी आपके अंदर यही भावना होनी चाहिए जब आप उस आवास को repeat करते हैं जब आप उन गीतों को repeat करते हैं तो आपके अंदर भी एक ही होनी चाहिए कि मैं परमिश्र से एक हो जाओं इसलिए जल्दी आईए आराधना को value दीजिए आराधना की value है यह शापात ने जब जाना की परमिश्र मेरी लडाई लड़ेगा उसने अपने सैनिकों को अपने युद्ध के हत्यारों को नहीं देखा उसने उन आद्मियों को चुना जो आत्मा से अराधना करते थे और उनसे कहा के युद्ध की टुकुडी के आगे आगे तुम लोग गाओ प्रेस अलॉट आले यह बाइस नहीं पड़ी है जिस समय वे गाकर स्तूती करने लगे उसी समय यहाने अमुनियों मुअब्यों और सेहिर के पहाड देश के लोगों पर जो यहुदा के विरुद्ध आ रहे थे घातो को बैठा दिया और वे मारे गए दुश्मन मारा गया क्या क्या था दुश्मन ने यहोवा के बंदों को ललका रहा था परमेशन ने क्या किया जब उन्होंने इस्तुती की आपके जीवन में इस्तुती अरादना बहुत बहुह मूले सीखिए आप यहोशापाथ से हम जड़ासी प्राबलम होती है हम उदास वे दाते है जब भीप्राबलम हो उदास हो इस्तुती करिए ज़ोड जोड से प्रशंशा करें उसकी घर में यां बिमार हैं स्थिति करिए है दन्यवाद दीजोए परमीश 75 धन्यवाद धन्यवाद मुझे 140 भुखा रहा हुआ फिर भी मैं तेरी प्रशंषा करूँ गा mutual करूँ है कि मेरे अन्यवाद में इतनी शक्ति है आलेलुया क्योंकि हम उसके कौन है सहकर्मी है बुलिए मैं इशुका सहकर्मी हूँ आलेलुया प्रवेशा आप से बहुत प्यार करता है बहुत प्यार करता है एक अंतिम बचान आपके लिए बताऊंगा मर्कुस 11 का 23 और 24 मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई इस पहार से कहे तू उखड़ जा और समुंद्र में जा पड़ और अपने मन में संदेह न करे वरन प्रतिति करे कि जो कहता हूं वह हो जाएगा तो उसके लिए वही होगा प्रेस अलोट अलोगी यह देखिए परबत को हटाना किसका काम ह अब बीच में जो सहकरमी है उसका काम क्या है प्रतिती करना बाइबल क्या कहती है प्रतिती कर कि यह काम हो गया है प्रतिती कर यह काम हो गया है जो मैंने कहा है वो हो जाएगा प्रतिती करना सहकरमी होना है प्रात्रा करने के बाद विश्वास करना कि येस जो मैंने कहा है वो होका, हालिलुया, हम प्रात्रा करने के बाद संदे करते हैं, चल लिए इस पास्टर से प्रात्रा करा लिए, चल लिए दूसरे पास्टर को फोन करते हैं, दूसरे से भी कर लिए तीसे को फोन करते हैं, प्रेस अलॉड, हालिलुया, परमेश्वर आपको सहकर्मी बना रहा है इसलिए सहे करमी होने के बाद आप जब विश्वास करते हैं उसका कर्म करिए और कर्म क्या है उस चीज़ को मनन करना उस चीज़ को कहना कि यस जो मैंने कहा है वो होका प्रतीत ही कर लो कि जो मैंने कहा है वो होगा और तुमारे लिए हो जाएगा हालेलोईया आज कोई हमने सीखा अगर आज का वचान आपने गिरहन कर लिया मेरे भाई, दोश लगाना, निराश होना और संदे करना, ये तीनों चीज़ी अपने जीवन से निकल जाएंगे, प्रेश अलॉट गॉलिया इशो मसी की इशो मसी की इशो मसी की प्रभू आपसे बहुत प्यार करता है, गॉर्ट बेस्यू